Hello students, UPSC guiding principles channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम उत्तराखंड एक समग्र अध्ययन जो कि parikshavani प्रकाशन की बुक है, इसको स्टडी कर रहे थे और इसमें हमने चैप्टर थ्री को स्टार्ट किया था, जिसमें हम उत्तराखंड एक ऐतिहासिक अध्ययन इसको पढ़ रहे थे और अपने प्रीवियस लेक्चर में हमने प्रागैतिहासिक काल के बारे में पढ़ लिया था और आद्य ऐतिहासिक काल को स्टार्ट कर दिया था, जिसमें हमने गढ़वाल के बारे में, गढ़वाल क्षेत्र के बारे में पढ़ा था और अपने इस लेक्चर में अब हम कुमाऊं क्षेत्र के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कुमाऊं क्षेत्र पौराणिक ग्रंथों के अनुसार चंपावत के पास चंपावत नदी के पूर्व स्थित कच्छप के पीठ की आकृति वाले कांतेश्वर पर्वत, वर्तमान नाम कांडादेव या कानदेव, पर विष्णु भगवान का कूर्मा या कच्छपावतार हुआ था। क्या कहा गया है कुमाऊं क्षेत्र के लिए कि पौराणिक ग्रंथों के अनुसार चंपावत के पास चंपावत नदी के पूर्व में स्थित कच्छप के पीठ की आकृति वाले कांतेश्वर पर्वत, जो कि उसका वर्तमान नाम है कांडादेव या कानदेव पर्वत, पर विष्णु भगवान का कूर्मा या कच्छपावतार हुआ था। कालांतर में इस पर्वत के नाम पर मानस खंड के इस क्षेत्र को कूर्मांचल, ठीक है, संस्कृत शब्द कूर्मांचल कहा जाने लगा। आगे चलकर यही कूर्मांचल शब्द प्राकृत में कुमू और हिंदी में कुमाऊं हो गया। ठीक है, प्रारंभ में केवल चंपावत के आसपास के क्षेत्रों को ही कुमाऊं कहा जाता था, लेकिन आगे चलकर वर्तमान अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, बागेश्वर तथा उधम सिंह नगर वाले संपूर्ण क्षेत्र को कुमाऊं कहा जाने लगा। क्या कहा गया है कि प्रारंभ में केवल चंपावत के आसपास के क्षेत्रों को ही कुमाऊं कहा जाता था, लेकिन आगे चलकर वर्तमान अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, बागेश्वर तथा उधम सिंह नगर वाले संपूर्ण क्षेत्र को कुमाऊं कहा जाने लगा। कुमाऊं का सर्वाधिक उल्लेख स्कंद पुराण के मानस खंड में मिलता है। कुमाऊं का सर्वाधिक उल्लेख स्कंद पुराण के मानस खंड में मिलता है। ब्रह्म एवं वायु पुराण के अनुसार यहाँ किरात, किन्नर, यक्ष, गंधर्व, विद्याधर, नाग आदि जातियाँ निवास करती थी। ठीक है, ब्रह्म एवं वायु पुराण के अनुसार कुमाऊं क्षेत्र में किरात, किन्नर, यक्ष, गंधर्व, विद्याधर, नाग आदि जातियाँ निवास करती थी। महाभारत में भी कूर्मांचल क्षेत्र में किरात, किन्नर, यक्ष, तंगव, कुलिंद तथा खश आदि जातियों के निवास करने का उल्लेख है।
जाखन देवी मंदिर अल्मोड़ा का अस्तित्व अत्यंत प्राचीन काल में इस क्षेत्र में यक्षों के निवास करने की पुष्टि करता है। जो अल्मोड़ा का जो जाखन देवी मंदिर है, उसका जो अस्तित्व है अत्यंत प्राचीन काल में कुमाऊं क्षेत्र में यक्षों के निवास करने की पुष्टि करता है। ठीक है, कुमाऊं क्षेत्र में बीनाग या बेनीनाग, धौलनाग, कालीनाग, पिंगलनाग, खरहरीनाग, बासुकी नाग आदि नाग देव आदि आदि नाग देवता के मंदिरों की उपस्थिति प्राचीन काल में नाग जाति के लोगों के निवास करने को प्रमाणित करता है। कुमाऊं क्षेत्र में बीनाग या बेनीनाग, धौलनाग, कालीनाग, पिंगल नाग, खरहरी नाग, बासुकी नाग आदि नाग देवता के मंदिरों की उपस्थिति प्राचीन काल में नाग जाति के लोगों के निवास करने को प्रमाणित करता है। उपरोक्त नाग मंदिरों में सबसे प्रसिद्ध मंदिर पिथौरागढ़ का बीनाग या बेनीनाग है। उपरोक्त नाग मंदिरों में सबसे प्रसिद्ध मंदिर पिथौरागढ़ का बीनाग या बेनीनाग है। नेक्स्ट है, अपनी स्वतंत्र भाषाई अस्तित्व अस्तित्व मुंडा भाषा के साथ किरातों के वंशज आज भी कुमाऊं के अस्कोट एवं एवं डोडीहाट नामक स्थानों पर निवास करते हैं। अपनी स्वतंत्र भाषाई अस्तित्व, ठीक है, जो कि मुंडा भाषा है, उसके साथ किरातों के वंशज आज भी कुमाऊं के अस्कोट तथा डीडीहाट नामक स्थानों पर निवास करते हैं। बाद की कुमाऊं की जातियों में खस का उल्लेख मिलता है, जो कि बहुत सशक्त थी और इनके समय में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार अधिक हुआ था। कुमाऊं में राजपूतों के प्रवेश से पहले खसों का ही प्रभुत्व था। ठीक है, क्या कहा गया है कि बाद की कुमाऊं की जातियों में खस का उल्लेख मिलता है, जो कि बहुत सशक्त थी और इनके समय में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार अधिक हुआ था खसों के समय में। ठीक है, और कुमाऊं में राजपूतों के प्रवेश से पहले खसों का ही प्रभुत्व था। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा आद्य ऐतिहासिक काल में। आद्य ऐतिहासिक काल में हमने पहले पढ़ा गढ़वाल क्षेत्र के बारे में, ठीक है, और उसके बाद अब हमने पढ़ा है इसमें कुमाऊं क्षेत्र के बारे में। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कुछ प्रमुख लेखों को। ठीक है, राज्य के विभिन्न स्थलों से कई प्रकार कई प्रकार के शिलालेख, मंदिर लेख, गुहा भित्ति लेख, ईंट लेख, मूर्ति पीठिका लेख, त्रिशूल लेख, ताम्रपत्र लेख एवं मुद्रा लेख आदि के ऐतिहासिक लेख मिले हैं जो अधोलिखित हैं। ठीक है, प्रमुख लेखों के बारे में बताया गया है कि राज्य के विभिन्न स्थलों से कई प्रकार के शिलालेख, मंदिर लेख, गुहा भित्ति लेख, ईंट लेख, मूर्ति पीठिका लेख, त्रिशूल लेख, ताम्रपत्र लेख एवं मुद्रा लेख आदि के ऐतिहासिक लेख मिले हैं जो अधोलिखित हैं। पहला है कालसी, लाखा मंडल, सिरौली मंडल एवं माणा आदि स्थानों से शिलालेख मिले हैं। कालसी, लाखा मंडल, सिरौली मंडल एवं माणा आदि स्थानों से शिलालेख मिले हैं। अशोक ने एक अभिलेख अपने राज्य की उत्तरी सीमा पर उत्तरी सीमा पर ईस्वी पूर्व दो सौ सत्तावन में कालसी देहरादून के उत्तर टोंस और यमुना के संगम पर स्थापित कराया था। यह लेख प्राकृत भाषा व ब्राह्मी लिपि में है। इस अभिलेख में अशोक की यह घोषणा है कि उसने राज्य में हर स्थान पर मनुष्यों एवं पशुओं की चिकित्सा की व्यवस्था कर दी है। इसमें लोगों से हिंसा को त्यागने तथा अहिंसा को अपनाने की बात भी की गई है। क्या था इसमें? हमने पढ़ा प्रमुख लेखों में कि राज्य के विभिन्न स्थलों से कई प्रकार के शिलालेख, मंदिर लेख, गुहा भित्ति लेख, ईंट लेख, मूर्ति पीठिका लेख, त्रिशूल लेख, ताम्रपत्र लेख एवं मुद्रा लेख आदि के ऐतिहासिक लेख मिले हैं, जो कि क्या है, अधोलिखित हैं। इसमें सबसे पहले बताया गया है कि जो कालसी है, लाखा मंडल है, सिरौली है, मंडल है एवं माणा आदि स्थानों से शिलालेख मिले हैं। उत्तराखंड में शिलालेख कहाँ कहाँ से मिले हैं? कालसी से मिले हैं, लाखा मंडल से मिले हैं, सिरौली से मिले हैं, मंडल एवं माणा आदि स्थानों से शिलालेख मिले हैं। नेक्स्ट है, अशोक ने एक अभिलेख में अपने राज्य की उत्तरी सीमा पर ईस्वी पूर्व दो सौ सत्तावन में कालसी देहरादून के उत्तर टोंस और यमुना के संगम पर स्थापित कराया था। ठीक है, जो कालसी अभिलेख है इसके बारे में एग्जाम में भी पूछा जाता है कि अशोक ने एक अभिलेख अपने राज्य की उत्तरी सीमा में ईस्वी पूर्व दो सौ सत्तावन में कालसी में स्थापित कराया था। ठीक है, देहरादून के उत्तर टोंस, देहरादून के उत्तर टोंस और यमुना के संगम पर यह कालसी अभिलेख को स्थापित करवाया था। जो कालसी अभिलेख है अशोक का, यह अभिलेख प्राकृत भाषा, ठीक है, कालसी अभिलेख की भाषा क्या है? प्राकृत भाषा है, वह ब्राह्मी लिपि है। जो कालसी अभिलेख है यह प्राकृत भाषा में है, वह ब्राह्मी लिपि में है। और कालसी अभिलेख में अशोक की यह घोषणा है कि उसने राज्य में हर स्थान पर मनुष्यों एवं पशुओं की चिकित्सा की व्यवस्था कर दी है और इसमें लोगों से हिंसा को त्यागने तथा अहिंसा को अपनाने की बात भी की गई है। कालसी अभिलेख में यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद तथा इस क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द प्रयुक्त किया गया है। जो कालसी अभिलेख है उसमें यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद तथा इस क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द प्रयुक्त किया गया है।
देहरादून के जौनसार बाबर स्थित लाखा मंडल से राजकुमारी ईश्वरा का शिलालेख प्राप्त हुआ है। देहरादून के जौनसार बाबर स्थित लाखा मंडल से राजकुमारी ईश्वरा का शिलालेख प्राप्त हुआ है। जो राजकुमारी ईश्वरा का शिलालेख है, इस शिलालेख के अनुसार यमुना उपत्यका में यादवों का राज्य था। राजकुमारी ईश्वरा के शिलालेख के अनुसार यमुना उपत्यका में यादवों का राज्य था। नेक्स्ट है गोपेश्वर, कालीमठ, केदारनाथ तथा नाला के लेख मंदिरों की दीवारों पर उत्कीर्ण हैं। गोपेश्वर, कालीमठ, केदारनाथ तथा नाला के लेख जो नाला के लेख मंदिर की दीवारों पर उत्कीर्ण हैं। नेक्स्ट है देवप्रयाग। देवप्रयाग, वामन गुहा तथा कल्पनाथ में गुफाओं के अंदर दीवारों पर लेख मिले हैं। देवप्रयाग में जो वामन गुहा है तथा कल्पनाथ में गुफाओं के अंदर दीवारों पर लेख मिले हैं। नेक्स्ट है नैनीताल तथा बाड़वाला देहरादून से ईंटों पर उत्कीर्ण लेख मिले हैं। ईंटों पर उत्कीर्ण लेख कहाँ से मिले हैं? नैनीताल तथा बाड़वाला देहरादून से ईंटों पर उत्कीर्ण लेख मिले हैं। नेक्स्ट है देवलगढ़ तथा कोलसारी से प्राप्त मूर्ति पीठिका लेख हैं। देवलगढ़ तथा कोलसारी से प्राप्त मूर्ति पीठिका लेख हैं। नेक्स्ट है गोपेश्वर तथा बाड़ाहाट से त्रिशूल लेख मिले हैं। गोपेश्वर तथा बाड़ाहाट से त्रिशूल लेख मिले हैं। त्रिशूल लेख कहाँ से मिले हैं? गोपेश्वर तथा बाड़ाहाट से त्रिशूल लेख मिले हैं। नेक्स्ट है गोपेश्वर के रुद्र शिव मंदिर के त्रिशूल लेख में दो राजाओं नागपति नाग व अशोक चल्ल के लेख हैं। छः छवीं सातवीं सदी में नागपति नाग ने इस क्षेत्र को जीता था तथा बारहवीं सदी में पश्चिमी नेपाल के राजा अशोक चल्ल ने इस क्षेत्र को जीता था। गोपेश्वर के रुद्र शिव मंदिर के त्रिशूल लेख में दो राजाओं नागपति नाग व अशोक चल्ल के लेख हैं। छः छवीं सातवीं सदी में नागपति नाग ने इस क्षेत्र को जीता था तथा बारहवीं सदी में पश्चिमी नेपाल के राजा अशोक चल्ल ने इस क्षेत्र को जीता था। प्रथम एवं द्वितीय सदी की कुषाणकालीन मुद्राएं मुनि की रेती तथा सुमाड़ी से मिली हैं। प्रथम एवं द्वितीय सदी की कुषाणकालीन मुद्राएं मुनि की रेती तथा सुमाड़ी से मिली हैं। ठीक है, कुषाणकालीन मुद्राएं कहाँ से मिली हैं? प्रथम एवं द्वितीय सदी की कुषाणकालीन मुद्राएं मुनि की रेती तथा सुमाड़ी से मिली हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है, मोर ध्वज स्तूप से तीसरी सदी का मुद्रालेख मिला है। मोर ध्वज, जो मोर ध्वज स्तूप है वहाँ से तीसरी सदी का मुद्रालेख मिला है। नेक्स्ट है, कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्रीय लेख पांडुकेश्वर, कंडारा, चंपावत तथा बैजनाथ आदि स्थलों से मिले हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आया था कि कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्रीय लेख कहाँ से मिले हैं। कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्रीय लेख पांडुकेश्वर, कंडारा, चंपावत तथा बैजनाथ आदि स्थानों से मिले हैं। पूछा गया था कि सबसे पहले कार्तिकेयपुर राजाओं के जो ताम्रपत्रीय लेख हैं वह कहाँ से मिले थे, तो इसका आंसर था पांडुकेश्वर। ठीक है, कार्तिकेय राजाओं के ताम्रपत्रीय लेख पांडुकेश्वर, कंडारा, चंपावत तथा बैजनाथ आदि स्थानों से मिले हैं। पांडुकेश्वर से चार, कंडारा से एक तथा चंपावत से एक ताम्रपत्र, एक ताम्रपत्रीय लेख मिला है। ठीक है, इस क्षेत्र के प्राचीन कालीन लेखों में पल्लिका, छोटे ग्राम, ग्राम पट्टी तथा परगना नामक इकाइयों के अलावा महत्तम, जिसे कि ग्राम शासक कहा जाता था, भृत्य सेवक को प्रतिहार कहा जाता था, द्वार रक्षक को गोप्त कहा जाता था, रक्षक को कोटपाल कहा जाता था, गणरक्षक को बलाध्यक्ष कहा जाता था, सेना नायक को महादंड नायक कहा जाता था, प्रधान सेनापति को अक्षपटलिक कहा जाता था, लेखा परीक्षक को कुलचारिक कहा जाता था, तहसीलदार आदि पदाधिकारियों का उल्लेख मिलता है जो कि संगठित प्रशासन की सूचना देते हैं। क्या कहा गया है कि इस क्षेत्र के प्राचीन कालीन लेखों में पल्लिका, छोटे ग्राम, पल्लिका किसको कहा गया है? छोटे ग्रामों को कहा गया है। ग्राम, पट्टी तथा परगना नामक इकाइयों के अलावा महत्तम, महत्तम किसको कहा गया है? ग्राम शासक को। भृत्य सेवक को कहा गया है। प्रतिहार, प्रतिहार किसको कहा गया है? द्वार रक्षक को कहा गया है। गोप्त किसे कहा जाता था? रक्षक को कहा जाता था। कोटपाल किसको कहा जाता था? गढ़ रक्षक को कहा जाता था। बलाध्यक्ष किसको कहा जाता था? सेना नायक को कहा जाता था। महादंड नायक किसको कहा जाता था? प्रधान सेनापति को कहा जाता था। अक्षपटलिक, अक्षपटलिक किसको कहा जाता था? लेखा परीक्षक को कहा जाता था। कुलचारिक किसको कहा जाता था? तहसीलदार को कहा जाता था। इन सभी पदाधिकारियों का उल्लेख मिलता है जो कि संगठित प्रशासन की सूचना देते हैं। तो स्टूडेंट, अभी का लेक्चर यहीं पे रखते हैं। अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे ऐतिहासिक काल के बारे में। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया हो। Thanks for watching.